बढ़ते हैं और नतीजों के दम पर कौन से Stocks फोकस में रहेंगे वो बताने के लिए अब हमारे साथ अंश जुड़ चुके हैं। अंश, गुड मॉर्निंग। कई सारे नतीजे ओवर द वीकेंड आए, स्पेशली बैंक्स, बताएं नतीजे कैसे रहे और Stocks कैसे रिएक्ट कर सकते हैं?
बिल्कुल आशीष, शुरुआत करते हैं Tata Consumer से। वैसे तो इनके नतीजे काफ़ी अच्छे रहे हैं, लेकिन अगर हम उम्मीद के साथ कंपेयर करें तो काफ़ी मिले जुले होते हुए नजर आ रहे हैं। रेवेन्यू की बात करें तो यहाँ पे तेरह परसेंट का अच्छा ग्रोथ नजर आया है, चार हज़ार दो सौ चौदह करोड़ का रिपोर्ट किया गया है। वहीं एबिटा की बात करें तो यहाँ पे भी सोलह सत्रह परसेंट की अच्छी बढ़ोतरी नजर आई है। पैट की बात करें तो यहाँ पे भी कुछ सात आठ परसेंट से बढ़ता हुआ नजर आया है और तीन सौ चौंसठ करोड़ का यहाँ पे रिपोर्ट किया गया है। अब अगर ICICI Lombard की बात करें तो इसके एक्सपेक्टेशन से ऑलमोस्ट इन लाइन नंबर आए हैं। पैट की बात करें तो यहाँ पे अच्छा बीस परसेंट का अपमूव नजर आया है, लेकिन जो भी एक्सपेक्टेशन था उसके ही इनलाइन यहाँ पे नजर आता है। नेट प्रीमियम की बात करें तो यहाँ पे भी अच्छी बढ़ोतरी नजर आई है। पहले चार हज़ार दो सौ चालीस था, अब कुछ चार हज़ार आठ सौ तीस करोड़ के आसपास आया हुआ है, तो यहाँ पे भी अच्छी बढ़ोतरी होती हुई नजर आती है। अब अगर Dalmia Bharat की बात करें तो इसके नतीजे काफ़ी वीक रहे हैं। रेवेन्यू की बात करें तो सिर्फ दो परसेंट गिरा है, लेकिन सेम टाइम पे अगर हम नेट प्रॉफिट देखा जाए तो यहाँ पे साठ प्रतिशत का एक डाउनफॉल होता हुआ नजर आया है पिछले क्वार्टर से कंपेयर करें तो। एबिटा की भी बात करें तो यहाँ पे अभी कुछ पच्चीस परसेंट का नीचे की तरफ गिरता हुआ नजर आया है। तो मार्जिन देखें तो वो भी पहले जो अठारह परसेंट था वो अभी चौदह परसेंट के आसपास आ चुका है, तो यहाँ पे काफ़ी नेगेटिव सेंटिमेंट बनता हुआ नजर आ सकता है। आरबीएल बैंक की बात करें तो यहाँ पे भी हमें कमज़ोर नतीजे नजर आए हैं। एनआईआई देख ले, यहाँ पे एनआईआई में थोड़ी सी बढ़ोतरी ज़रूर दिखी है, लेकिन अगर प्रॉफिट का आंकड़ा देखें तो वहाँ पे करीबन चौबीस परसेंट का गिरता हुआ नजर आ रहा है। अब अगर tech mahindra की बात करें तो tech mahindra के नतीजे अच्छे आए हैं अगर हम उम्मीद के साथ इसे कंपेयर करें तो। रेवेन्यू देखा जाए तो यहाँ पे कुछ दो परसेंट की बढ़ोतरी नजर आई है क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे, लेकिन पैट देखें तो यहाँ पे पैंतालीस परसेंट का एक अच्छा जंप होता हुआ नजर आया है। साथ ही साथ जो पैट है वो इसमें जो बढ़ोतरी है वो एक वन ऑफ के वजह से आई है। दरअसल कोटक महिंद्रा की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी म्यूटेड परफॉर्मेंस रहे हैं। स्टैंड अलोन में देखा जाए तो एनआईआई कुछ ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इलेवन परसेंट से बढ़े हैं, पीपीओपी बारह परसेंट से, तो पैट पाँच परसेंट से। आखिर में HDFC Bank की बात करते हैं जो कि काफ़ी हैवी वेट है आज निफ्टी के स्टॉक में भी, <coughs> तो इसकी वजह से अच्छा एक स्ट्रॉन्ग मूव आज नज़र आ सकता है। HDFC Bank के नतीजे देखें तो यहाँ पे नेट इंटरेस्ट इनकम हमें दस परसेंट से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। सेम टाइम पे अगर पैट देखा जाए तो वहाँ पे भी पाँच परसेंट का ग्रोथ नजर आया है। पीपीओपी भी देखा जाए तो यहाँ पे भी अच्छी नौ परसेंट की ग्रोथ होती हुई नजर आई है। तो HDFC Bank में अगर अच्छा मूव आता है तो इसकी वजह से पूरे मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग मूव आने की आशंका की जा सकती है।
बिल्कुल, तो कई सारे Stocks जो नतीजों के दम पर आज फोकस में रहेंगे। अभी अभी HDFC Bank की बात की, HDFC Bank पर और एक बड़ी खबर आई है जहां पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने एचडीबी फाइनेंशियल सर्विसेज के आईपीओ को अब मंजूरी दे दी है। बारह हज़ार पाँच सौ करोड़ कंपनी टोटल जुटाना चाहती है, जिसमें से दस हज़ार करोड़ का ओएफएस होगा और बाकी का दो हज़ार पाँच सौ करोड़, अ, फ्रेश इश्यू होगा।